Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लेमेंसन अपचयन। देखिए क्लेमेंसन अपचयन में क्या होता है। जब एल्डिहाइड या फिर कीटोन को जिंक अमलगम के साथ सांद्र HCl के साथ अभिकृत करते हैं तो वह अपने संगत हाइड्रोकार्बन्स में अपचयित हो जाते हैं। इसे क्लीमेन्सन अपचयन कहते हैं। मीन्स जब हम कोई एल्डिहाइड और कीटोन को जिंक अमलगम के साथ सांद्र HCl के साथ, मीन्स एल्डिहाइड और कीटोन में जिंक अमलगम और सांद्र HCl दोनों मिला के उसके साथ अभिक्रिया कराते हैं, अभिकृत करते हैं, तो जो संगत हाइड्रोकार्बन्स होंगे उनमें ये अपचयित हो जाते हैं। इसी को क्लीमेन्सन अपचयन कहते हैं। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने ले लिया एसिटल्डिहाइड CH3CHO, ये फॉर्मूला हो गया है एसिटल्डिहाइड। इसकी अभिक्रिया zinc amalgam means ZnHg, साथ में हमने डाला है सांद्र HCl hydrochloric अम्ल। करा क्या रहे हैं हम, इसका अपचयन करा रहे हैं। तब क्या होगा, ये जो एल्डिहाइड है ना, ये एल्डिहाइड एल्केन में कन्वर्ट हो जाएगा। मीन्स एसिटल्डिहाइड जो होगा वो अपने संगत हाइड्रोकार्बन्स में, यहाँ पर दो कार्बन्स हैं तो दो कार्बन्स के हाइड्रोकार्बन में ये कन्वर्ट हो जाएगा। मीन्स एसिटल्डिहाइड जो होगा वो एथेन में बदल जाएगा, अपचयित हो जाएगा। कैसे, यहाँ पर H2O remove होगा, माइनस H2O। इसका दूसरा एग्जाम्पल देख लीजिए। अगर हमने ये एसिटल्डिहाइड की जगह एसीटोन ले लिया, CH3 single bond double bond O single bond CH3, ये हो गया एसीटोन। हम क्या करा रहे हैं, अपचयन करा रहे हैं। प्रेजेंस होगी ZnHg और सांद्र HCl की।
तब क्या होगा, ये जो कीटोन समूह है ये कीटोन समूह अपचयित होकर एल्केन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो C H three single bond C H two single bond C H three और एक एच टू ओ रिलीज हो जाएगा, मीन्स माइनस एच टू। ये जो बना है वो बना है प्रोपेन। दोनों रिएक्शंस को बैलेंस कर लेते हैं। यहाँ पर दो एच ये निकल गए और दो का यहाँ पर इंक्रीजमेंट हुआ है, मीन्स फोर हाइड्रोजन यहाँ पे इंक्रीज हुए हैं और फोर हाइड्रोजन यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं। ये क्लीमेन्सन अपचयन था। एक बार फिर से देख लीजिए हमने क्या करा। कोई भी एल्डिहाइड या कीटोन को जब जिंक अमलगम और सांद्र HCl के साथ अभिक्रित करते हैं तो वह अपने संगत हाइड्रोकार्बन्स में अपचयित हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने दो कार्बन का एसिटल्डिहाइड लिया जिसको हमने अपचयित कराया Z N H G means zinc amalgam और सांद्र HCl की उपस्थिति में। तब क्या हुआ, ये जो एल्डिहाइड समूह था, ग्रुप था, वो किसमें, एल्केन में कन्वर्ट हो गया। दूसरा एसीटोन लिया, एसीटोन में जो सी ओ ग्रुप था, फंक्शन ग्रुप, वो क्या हुआ, जेड एन एच जी और एच सी एल सांद्र एच सी एल की उपस्थिति के कारण ये अपचयित होकर एल्केन में कन्वर्ट हो गया। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.